क्या आप नीन ना आने के बारे में कुछ बता सकते हैं? मैं लगबख छे सालों से नीन ना आने की वज़ा से परिशान हूँ. तो क्या आप मुझे कोई आसान उपाए बता सकते हैं? नीन ना आने के कई कारण हो सकते हैं. कुछ लोग हैं जो अच्छे से सोते हैं पर वो नहीं जानते कि वो अच्छे से सोते हैं कुछ लोग अच्छे से नहीं सो पाते क्योंकि उनका शरीर शायद कुछ देर ही आराम चाहता है पर वो सोचते हैं शरीर और ज्यादा आराम चाहता है तो वो खुद ही परिशान हो जाते हैं मैं ऐसे कई लोगों से मिला हूँ जो बिल्कुल ठीक है लेकिन उन्हें लगता है कि वो परियाप नहीं सो रहे क्योंकि डॉक्टर के कहे अनुसार वो आठ घंटे नहीं सो रहे हैं वो केवल 4 घंटे सो रहे हैं और सेहत मंध हैं तो ठीक है अगर आप सेहत मंध हैं नींद की कमी महसूस नहीं करते और दिन में 3-4 घंटे ही सोते हैं तो ये बिल्कुल ठीक है ऐसी स्थिती में होना अच्छा है और कुछ लोग अपनी मांसिक स्थिती की वज़े से नहीं सो पाते। कुछ लोग ऐसे भी हैं, जो अपनी कोशिकाओं या अपने वंच की वज़े से बनी स्थिती के कारण नहीं सो पाते। अगर आप वैसे हैं सिर्फ तभी उसे ठीक करना मुश्किल है जो कि आप नहीं है ठीक है आप अपने वंच की वज़े से उस थिती में नहीं है अगर ऐसा होता तो आपके शरीर की कोशिकाएं ही किसी न किसी कारण से आपको सोने नहीं देती और ऐसा होने के बहुत से कारण है तो अगर आप सो नहीं पा रहे हैं तो मुझे लगता है आपको हमारा गार्डन डेपार्टमेंट जोइन कर लेना चाहिए पूरा दिन, दिन में दस घंटे आप बाहर काम करेंगे फिर आपको नींद आ जाएगी, गहरी नींद अगर वो काम नहीं करता तो आसान तरीगा है कि आप शून्य मेरिटेशन में दिक्षित हो जाएग अगर नींद की कोई समस्या है तो आप तो बिलकुल ठीक और खुश नजर आ रही है और अगर आप बिना नींद के खुश हैं तो ये बहुत अच्छा है हाँ, क्योंकि नीन मृत्यू है हर दिन लोग मरते हैं छे घंटे, आठ घंटे या चार घंटे आप क्या चुनेंगे? कम मृत्यू या ज्याद मृत्यू? हर दिन कम मृत्यू अच्छी है, है न? सिर्फ जब इससे सेहत की समस्याएं हो रही हों आप परिशान हों तब अगर काम करते समया आपकी स्थिती ऐसी हो जैसे आपकी मशीन में चिकनाई की कमी है नीन सिस्टम के लिए लूब्रिकेशन का काम करती है जरूरत से कम नीन से आपके अंदर हर चीज में टकराफ पैदा हो जाता है तो अगर ऐसी टकराफ की स्थिती पैदा हो रही है तो कुछ चीजें की जा सकती है एक चीज है चंदरकुंड जोगी यही है उसमें रोज 15-20 मिनिट बिताईए आप देखेंगे कि आपका शरी ठंडा हो जाएगा इसमें भरपूर चिकनाई आ जाएगी और शरीर और मन का अपने अंदर टकराफ पैदा करने का स्वभाव चला जाएगा जब वो चला जाता है तो आप कितना सोते हैं यह कोई मुद्दा नहीं रह जाता बिल्कुल नहीं हर इंसान को एक बराबर नीन लेना जरूरी नहीं है यह बहुत ही गलत विचार है अलग-अलग लोगों को अलग-अलग स्थर की नीन की जरूरत होती है और योग का एक पहलू या एक उद्देश्य यह है कि नीन को कम कैसे किया जाए क्योंकि सोते समय आप जीवन नहीं जी पाते हैं है न लोग कहते हैं हम नीन्द का आनन्द लेते हैं कोई भी नीन्द का आनन्द नहीं ले सकता आप उस आराम का आनन्द लेते हैं जो आपको नीन्द से मिलता है नीन्द का आनन्द लेने का कोई तरीका नहीं है क्योंकि नीद में आप और दुनिया दोनों का अस्थित्व मिट जाता है अगर आप वाकई सो रहे हैं तो सुबह सुबह साड़े पांच बजे आप सोने का बहाना करते हैं उसमें खुशी हो सकती है, उसमें सुख हो सकता है, मैं समझता हूँ जब घंटी बज रही हो, तब आप सोने का बहाना करते हैं, उसमें सुख है, मैं इंकार नहीं कर सकता मगर जब आप वाकई सो रहे हों, तब आपको पता नहीं होता कि वो क्या है आप हम मौजूद ही नहीं होते, तो आप नींद का आनंद नहीं ले सकते लेकिन नींद के नतीचे का हम आनंद लेते हैं, नींद से हमें जो मिलता है, आराम के रूप में, तनाव मुक्ती के रूप में, सिस्टम के सुधार के रूप में, हम उसका आनंद लेते हैं तो अगर आपमें ये सुधार बहुत अच्छे से हो रहा है, तो हो सकता है कि जितनी नीन्द की आपको जरूरत है, उसमें भारी कम ही आ जाए. ये एक पहलू है. कुछ दिन पहले कोई मुझसे पाइनियल ग्लैंड के बारे में पूछ रहा था. अगर पाइनियल का रिसाव बढ़ जाए, आम तोर पर भारत में इसे अमरित जीवन या अमरित कहा जाता है. अगर अमरित बहने लगे, तो एक चीज ये होगी कि नीन्द कम हो जाएगी, क्योंकि नीन्द मृत्यू है. अगर किसी दिन रिसाव बहुत ज्यादा हो, तो आप बिल्कुल नहीं सो पाएंगे. ये आम बात है. तो जिस भी वज़े से आप सो रहे हैं, या नहीं सो रहे हैं, या परियाप नहीं सो रहे हैं, अगर ये एक मुद्दा है, तो सुबह देखिए कि कैसा महसूस हो रहा है. अगर अच्छा महसूस हो रहा है और आप पूरे दिन सक्रिये हैं, तो नीन्द के बारे में भूल जाएए. है न, ये जीवन से भागना हुआ, अगर आप बिना किसी कारण के ज्यादा सोना चाहते हैं, तो एक तरह से ये आत्महत्य हैं, आपको आराम की जरूरत है, और आप सोते हैं, तो ये ठीक है, शरीर आराम चाहता है, तो या तो गार्डन डिपार्टमेंट, या फिर शून्य अध्यान, इन में से एक चीज़ से आपको समाधन मिल जाएगा.